इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Carni-Q XP Powder एक आहार पूरक है जिसमें शरीर के सामान्य कामकाज के लिए आवश्यक आवश्यक पोषक तत्व होते हैं। इसमें ऐसे तत्व होते हैं जो विटामिन और खनिजों के अवशोषण के लिए महत्वपूर्ण होते हैं और शरीर के निर्माण खंड होते हैं। यह उचित वृद्धि और विकास में मदद करता है और पुराने संक्रमण और आघात के इलाज में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, मांसपेशियों के विकास को बढ़ावा देता है और ऊर्जा भी बढ़ाता है और शारीरिक गतिविधि से ऊतकों का समर्थन करता है। दो, धीरज और ऊर्जा में सुधार और मांसपेशियों के ऊतकों के स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। तीन, झिल्ली स्वास्थ्य का समर्थन करता है और प्रतिरक्षा प्रणाली के कार्य का समर्थन करता है। चार, कोएंजाइम क्यू दस एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है, मुक्त कणों से होने वाले नुकसान से लड़ने में मदद करता है। पाँच, यह एटीपी नामक ऊर्जा अणुओं के उत्पादन में मदद करता है जो शरीर के सभी कार्यों के लिए महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।